Hello YouTube family, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मोमोज़, Veg momos. तो उसकी तैयारी, उसकी स्टफिंग कैसे तैयार करना है, उसकी चटनी रेड वो स्पाइसी वाली कैसे बनाना है, वो सब इस वीडियो में आपको बताऊंगी बनाना। तो बने रहिए मेरे वीडियो में। तो ये सब मैंने कद्दूकस कर लिया है सारा सब्जी को, वेजीज को। तो इसमें पत्ता गोभी है और इसमें नमक डाल के 10 मिनट के लिए छोड़ दूंगी ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सब निकल जाएगा। और हाँ, तो सब्जियों में आपको क्या-क्या चाहिए वो मैं बता दूँ आपको। ये है पत्ता गोभी और गाजर मैंने लिया है 2-3, आप अपने अनुसार ले सकते हैं। और शिमला मिर्च भी मैंने लिया है। तो तीनों को मिलाकर, नमक मिलाकर छोड़ दूँगी मैं, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि उसमें से सारा पानी निकल जाए। देखिए, आप देख भी सकते हैं कि इसमें से पानी निकल रहा है। और इसके बाद फिर मैं आटा तैयार कर लूँगी। तो मुझे बनाना था लगभग 1 किलो के, तो उसका आटा सॉफ्ट जैसा आप पूरियों के लिए बनाते हैं वैसा आटा तैयार करना है। अब हो गया था 10 से 15 मिनट, तो मैंने सोच मैंने इसमें से एक कॉटन के कपड़े में सारा तेल, इसका सारा पानी निकाल लूँगी अच्छे से गार कर। देखिए, और इतने बहुत सारा पानी निकलता है। अब पानी निकालने के बाद अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर मैंने निकाल लिया सारा पानी। पानी निकालने के बाद इसको फिर मैं भूनूंगी। मुझे ज़्यादा नहीं भूनना था, थोड़ा सा ही भूनना था, क्योंकि ये और पक जाता है वैसे भी, अब वो कच्चा नहीं है। इसमें मसाले के तौर पे मैंने रखा था थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी की मात्रा, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी भर। और नमक तो मैंने पहले भी डाल रखा था, इसलिए नमक ज़्यादा नहीं डालूंगी, लेकिन हाँ आधा चम्मच फिर भी नमक डाली थी मैं, क्योंकि वो पानी के साथ निकल गया था नमक। और ये था गरम मसाला, गरम मसाला भी मैंने डाल दिया था। और तड़के के लिए मैंने प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला था, जो मैं वीडियो वो स्किप हो गया थोड़ा सा। ये बन के मेरा तैयार हो गया था Veg momos का पूरा सब्जी और उसकी स्टफिंग। मैंने उस दिन 2-3 तरह के वो ट्राई किए थे, तो पहले यही देखिए, ये है फिर छोटी-छोटी पूड़ियाँ बेल कर और ये मोमोज़ का आकार उसको दे दी थी। और वो पूरियों के साइज़ के जैसा आप लोग रेगुलर घर में बनाते हैं पूरियाँ उसमें। और ये रहा उसके बनाने का तरीका।
तो कुछ इस तरीके से आपको पूरा फिल कर लेना है। और एक कढ़ाई में ये प्लेट, स्टील का प्लेट मेरे पास था, क्योंकि मोमोज़ मेकर है नहीं, इसलिए काम चलो मैंने इसी पे कर लिया था। उस पर थोड़ा ऑयल लगा दिया था पूरे जगह पे, ताकि वो चिपके ना, और स्टीम दे दी थी मैं अच्छे से। हाँ, इसको ढक के कम से कम आठ से दस मिनट तक ही स्टीम देना है, उससे ये पक जाएगा बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो ये मेरा दूसरा स्टेप था, दूसरी बार मैंने ये डाला था और ये बन के मेरा तैयार। अब चटनी के लिए क्या करना था, तो चटनी के लिए आठ दस लाल लाल टमाटर मैंने ले लिया था, उस उसको बीच से कट लगा दी थी ताकि छिलका निकालने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। और ये साबुत लाल मिर्च था, तो ये भी इसकी मात्रा भी थी ज़्यादा, क्योंकि स्पाइसी जो बनाना है हम लोगों को। ये लहसुन की कलियाँ कुछ और थोड़ा एक इंच के उसमें अदरक भी, वो भी मैंने डाल दिया है। अभी अच्छे से उबाल दूँगी कम से कम बीस मिनट तक, क्योंकि वो अच्छे से पक जाना चाहिए। उबल गया है। अब उस चटनी बनाने के लिए अदरक और लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, तो वो डालकर उसमें सारा पीसा हुआ चटनी मैंने इसमें डाल दिया। थोड़ी देर तक इसको, हाँ, इसमें अब नमक डालूँगी थोड़ा सा, और हाँ, ज़्यादा तीखा को मेंटेन करने के लिए उसमें आधा चम्मच मैंने चीनी भी डाल दिया था, जिससे ये टेस्ट इसका ज़्यादा जलने वाला ना हो। तो आप भी ऐसे ही कर लीजिएगा, उससे बहुत ही स्पाइसी बनकर और अच्छा बनकर तैयार होता है। तो ये है मेरी मोमोज़ और चटनी। एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर देखिए आप, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Bye YouTube family.